National Commission on the Status of Women का क़याम 2012 में सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए अमल में लाया गया। कमीशन का बुनियादी मकसद एक जमहूरी, इंसाफ पसंद, पुरअमन और रवादार माशरे की तश्कील है, जहाँ तमाम शहरी जिन्स, मजहबी अकायद, जोग्राफिया और नस्ल से बालातर होकर आज़ादी से रह सकें। कमीशन का मकसद सिनफी मसावात और ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने और इनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना है और ख़वातीन के मुआशी, समाजी और कानूनी हकूक़ की निगरानी करना है। कमीशन के मरकज़ी शोबा जात ख़वातीन के लिए आवाज़ बुलंद करना, ख़वातीन के ख़िलाफ़ तशद्दुद को रोकना, ख़वातीन को मुआशी खुद मुख्तारी फ़राहम करना है। इख्तियारात व फ़राइज़। वफाकी हुकूमत की तरफ से सिनफी मसावात, ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए पॉलिसियों, प्रोग्रामों और दीगर इकदामात की जांच पड़ताल करना, जबकि इन पॉलिसियों पर अमल दरामद का जायज़ा लेना। ख़वातीन की हैसियत और हकूक़ को मुतासर करने वाले तमाम वफाकी कवानीन, कवायद व ज़वाबित का जायज़ा लेना और इम्तियाज़ी सलूक को ख़त्म करने के लिए कवानीन की मनसूखी, इनमें तरमीम या नई कानून साजी तजवीज़ करना। ख़वातीन और लड़कियों के हकूक़ के लिए वफाकी हुकूमत को सिफारिशात फ़राहम करना। सिविल कोड के कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908 के एक्ट पाँच के तहत इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए ख़वातीन के हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की शिकायत की इंक्वायरी करना, सूबाई कमीशनों और मुतल्लिका सूबाई तंजीमों के साथ राब्ता कायम करना है। शिकायत और मालूमात के लिए हमारे मुंदरजा ज़ैल दफातर पर राब्ता किया जा सकता है। खुद मुख्तार औरत, खुद मुख्तार पाकिस्तान।